नमस्ते, मेरा नाम पूजा है और मेरे channel food moments at home में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं jeera crispy. बहुत अच्छी लगती है खाने में, कभी चाय के साथ कुछ नहीं होता खाने के लिए, तो आप इसे बना के चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलें। चलो इसे बनाना शुरू करते हैं। jeera crispy बनाने के लिए हम एक बोल में दो कटोरी मैदा ले लेंगे और साथ में हम थोड़ा सा इसमें सूजी ऐड करेंगे, बिल्कुल यानी कि वन फोर्थ हम यहाँ पे सूजी ऐड करेंगे। एक बड़ा चम्मच यहाँ पे दही ऐड करेंगे और यहाँ पे हमने जीरा को भून लिया है और थोड़ा इसको दरदरा सा कूट लेते हैं इस तरीके से बेलन की सहायता से। और इसका जो टेक्सचर आता है ना इस क्रिस्पी में बहुत अच्छा लगता है, तो आप इसे ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं। और उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे अजवाइन, डाइजेशन के लिए अच्छा रहता है। साथ में ब्लैक पेपर पाउडर डालेंगे, काली मिर्च पाउडर और नमक टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। और देसी घी डालेंगे यहाँ पे और कोई ऑयल नहीं यूज़ करेंगे। बढ़िया से एक बार हाथ से इसको मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद हमें पानी की जितनी क्वांटिटी की ज़रूरत पड़े उतना हम यहाँ पे ऐड करेंगे। हमने इसका बिल्कुल टाइट डो लगाना है, जैसे mathri का डो लगाते हैं, और थोड़ा-थोड़ा करके पानी छिड़क के इसमें डालेंगे, डायरेक्ट नहीं डालेंगे, नहीं तो ये गीला हो जाएगा। और आप यहाँ पे मेथी भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो देख रहे कितना बढ़िया से ये टाइट डो हमने तैयार कर लिया है। और अब इसको आधा घंटे के लिए हम ढक के रख देते हैं, क्योंकि हमने इसमें सूजी डाली है ना, तो थोड़ा सा सूजी भी फूल जाती है। और उसके बाद देखिए कितना अच्छा से डो तैयार हो गया है। अब एक छोटी कटोरी में क्या करेंगे, थोड़ा सा दो चम्मच इसमें हम मैदा ले लेंगे और घी डालकर इसका स्लरी तैयार कर लेते हैं। और इसका एक पतला सा स्मूथ सा हम इस तरह से पेस्ट बना लेते हैं। तो ये भी हमारा तैयार हो गया है और आगे के काम करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, डो को आधा हिस्से में बांट लेते हैं। तो आधा को हम ढक के रख लेते हैं क्योंकि मैदा सूखने लगता है। तो इसको आप या तो कटोरी से ढक दीजिए या गीला कपड़े से कॉटन का हो तो ढक दीजिए। छोटी-छोटी इसकी लोही तोड़ लेंगे और इस तरह से हमने सारे लोही आधे हिस्से का तोड़ लिया है। और अब इसको हम, हम बेलेंगे। तो एक एक करके हम बेलेंगे, जैसे रोटी बेलते हैं ना। तो आप साइज़ ऐसा नहीं है कि इसको बिल्कुल परफेक्ट रोटी की गोल शेप होनी चाहिए, कैसे भी हो आपको इस तरह से रोटी बेल लेना है। और हमने देख ली इस तरह से सारी जो है ना मैदे की रोटी बना के बेल के रख दी है। अब एक रोटी ले लेंगे और उस पर अब हम क्या करेंगे, ये जो हमने स्लरी तैयार की थी ना उस पर डालेंगे। इसी तरह से फिर उसके ऊपर जो हमने बेल के रखी रोटी उसको रखेंगे।
यही प्रोसेस हम चार बार करेंगे और जो हमने रोटी बेली है ना mathri वाली, तो उसके ऊपर हम लेयर बनाते चले जाएंगे। और ये देखिए इस तरीके से। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको बढ़िया से टाइट हमने इसको फोल्ड करना है ताकि ये बिल्कुल भी खुले नहीं और बहुत इससे बहुत क्रिस्पी बनता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और उसके बाद हम मीडियम साइज़ के इसमें कट लगा लेंगे। एक बार हम फिर से यही रोटी बेलेंगे mathri की और इसी तरह से दो बार हम ये प्रोसेस करेंगे। उसके बाद एक एक लोई लेके हम इस तरह से फिर से बेलेंगे। इस तरह से जब बेलते हैं ना तो बहुत अच्छी लगती है। फिर से हमने इसकी रोटी बेली सारी और उसके बाद हम इस तरह से हमने लेयर लगानी है। तो इस तरह से लेयर लगाई है, फिर से वही प्रोसेस हम दोबारा से करेंगे। बस इसको टाइट फोल्ड करना है, उसके बाद इसको छोटे-छोटे हम कट लगाएंगे और बहुत झटपट से बन भी जाती हैं और अच्छी लगती हैं खाने में। कभी भी आप स्नैक्स में चाय के साथ इसको ले सकते हैं, इवनिंग में, मॉर्निंग में, और बच्चों को भी दे सकते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं। कभी भी कोई भी गेस्ट आ जाए तो आप उनको भी सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारी सारी mathri बिल्कुल बिल्कुल तैयार हो गई है। और ये देखिए हमने सारे mathri तैयार कर ली बेल के और अब इसको तल लेते हैं। तो जब इसका जो टेम्परेचर है ना तेल का, थोड़ा ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि इससे क्या होगा ना, बाहर से तो पक जाएंगे लेकिन अंदर से ये बिल्कुल कच्ची रह जाएंगे। तो इसको मीडियम में हमने पकाना है और इसका फ्लेम यानी कि तेल जो है बिल्कुल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, गैस के फ्लेम मीडियम रखेंगे और ताकि ये अंदर तक अच्छे से पक जाए और बहुत ही अच्छे क्रिस्पी बनके तैयार हो जाएंगे। तो गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको पका लेंगे और देखने में कितने क्रिस्पी लग रहे हैं। तो आप इसे डब्बे में भर के रख लीजिए और जब मन करे तब खा सकते हैं। और ये देखिए इसी तरह से हम सारी mathri तल के तैयार कर लेंगे। और ये देखिए हमारे कितने सारे mathri बन गए हैं दो कटोरी मैदा से। तो आप इसे बना सकते हैं। तो देख रहे कितने सारे बने हैं और ये देखिए कितने क्रिस्पी भी बने हैं, देख रहे हैं बहुत ही अच्छी लग रही है देखने में भी। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। सच में ये mathri बहुत ही क्रिस्पी बनी है। और आप जीरा को इसी तरह से इसमें डालिए भून के, तो बहुत अच्छा इसमें फ्लेवर आएगा। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और हमने इसको एक टोकरी में रख लिया सारे mathri को। तो ये थी हमारी आज की रेसिपी। तो आपको कैसी लगी कमेंट करके आप ज़रूर बताना। फिर मिलूंगी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।